हम सभी को पता है कि आधार कार्ड कितना ज़रूरी है। मतलब अगर आप कहीं भी जाएंगे तो आधार कार्ड की ज़रूरत पड़ेगी। राशन कार्ड हो, पैन कार्ड हो, कोई भी चीज़ हो, सबसे इंपॉर्टेंट आधार कार्ड है। लेकिन ऐसे में अगर आप आधार कार्ड का एनरोलमेंट नंबर खो दें या कुछ उसकी इंपॉर्टेंट डिटेल्स खो दें तो ऐसे में आप वापस से e-Aadhaar card कैसे ले सकते हैं वो हम आपको इस वीडियो में बताएंगे।
भारत में आधार कार्ड का इस्तेमाल सबसे ज़रूरी यानी कि इम्पॉर्टेंट डॉक्यूमेंट्स के रूप में होता है। बच्चों के स्कूल के एडमिशन से लेकर प्रॉपर्टी खरीदने तक, हॉस्पिटल में भर्ती होने से लेकर यात्रा तक, हर जगह आईडी प्रूफ के रूप में आधार कार्ड की आवश्यकता पड़ती ही है। यही नहीं, driving licence, ration card, PAN card, बहुत सारी ऐसी ही चीज़ें हैं ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स को बनवाने के लिए भी आधार कार्ड की ज़रूरत पड़ती है। ऐसे में 12 अंक का ये आधार नंबर बहुत ज़रूरी हो गया है। लेकिन जब ये गायब हो जाता है तो लोगों को भारी परेशानी का सामना करना पड़ता है। ऐसे में ज़रूरत पड़ने पर कोई भी व्यक्ति UIDAI की आधिकारिक वेबसाइट से जाकर आधार को डाउनलोड कर सकता है। आधार डाउनलोड करने के लिए 12 अंक का आधार नंबर या 28 अंक का एनरोलमेंट नंबर की ज़रूरत पड़ती है। अगर आपका आधार गायब हो जाता है और उसका नंबर या एनरोलमेंट नंबर आपके पास नहीं है तो परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है। आप इस दोनों नंबर के बिना भी e-Aadhaar card डाउनलोड कर सकते हैं। e-Aadhaar डाउनलोड करने के लिए आपको सबसे पहले एनरोलमेंट आईडी रिट्रीव करना होगा। अब कैसे प्राप्त करें अपना एनरोलमेंट आईडी? एनरोलमेंट आईडी प्राप्त करने के लिए आप सबसे पहले UIDAI की आधिकारिक वेबसाइट पर विजिट करें, फिर अपने मोबाइल फ़ोन पर गेट आधार ऑप्शन को चुनें। इसके बाद एनरोलमेंट आईडी रिट्रीव ऑप्शन पर क्लिक करें। इसके बाद अपने सभी डिटेल्स को फिल करके सेंड ओटीपी ऑप्शन पर क्लिक करें। इसके बाद आपको रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर पर ओटीपी आएगा जिसे यहाँ दर्ज करना होगा। फिर आपको अपने नंबर पर एनरोलमेंट आईडी या आधार नंबर बिल्कुल आसानी से मिल जाएगा। अब इसे डाउनलोड कैसे करना है? आधार डाउनलोड करने के लिए सबसे पहले आप आधिकारिक वेबसाइट पर विजिट करें। इसके बाद आप डाउनलोड ऑप्शन सामने आएगा जिस पे आप क्लिक करें। इसके बाद अपने आधार नंबर या एनरोलमेंट आईडी दर्ज करें। फिर अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर दर्ज करें। इसके बाद ओटीपी दर्ज करें। आपका e-Aadhaar डाउनलोड हो जाएगा और इसका प्रिंट आउट आप निकाल लें।
तो देखा आप लोगों ने कि कितने इजी स्टेप्स हैं e-Aadhaar card को इंस्टॉल करने के लिए, ताकि आप जब चाहें जहां चाहें अपना आधार कार्ड खोलकर लोगों को दिखा सकें और अपना बिल्कुल फुल प्रूफ आइडेंटिफिकेशन अपनी बता सकें। अब ये इन्फॉर्मेशन आपके लिए कितनी इन्फॉर्मेटिव थी ये हमें कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं और जाने से पहले वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और ऐसी ही तमाम वीडियोस के लिए देखते रहें इंडिया समाचार 27।